राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव को शनिवार रात एम्स के कार्डियक सेंटर के आई सी यू में भर्ती किया गया है। कार्डियोलॉजी विभाग के प्रोफेसर डॉक्टर राकेश यादव के नेतृत्व में चिकित्सकों की टीम उनके स्वास्थ्य की जांच और इलाज में जुट गई है। जानकारी के मुताबिक उनकी हालत गंभीर बताई जा रही है। साथ ही आपको बता दें कि लालू यादव को पहले से दिल और किडनी की बीमारी है। उनके दिल की बाईपास सर्जरी भी हो चुकी है। बताया ये भी जा रहा है कि उन्हें संक्रमण और सांस लेने में तकलीफ होने के कारण हालत गंभीर होने पर रांची से मेडिकल बोर्ड ने एम्स भेजने का फैसला किया। वहीं लालू यादव को रांची से एयर एम्बुलेंस से रात में दिल्ली एयरपोर्ट लाया गया। वहां से सीधे उन्हें एम्बुलेंस से रात करीब नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर एम्स के कार्डियक सेंटर लाया गया। वहीं लालू यादव के बेटे तेजस्वी यादव ने बताया कि उनके फेफड़ों में पानी जम गया है। वहीं उनके चेहरे में काफी स्वेलिंग भी आ गई है और उस कारण उनका चेहरा फूल गया है। लालू यादव को इससे पहले मार्च दो हज़ार अठारह में एम्स में भर्ती करवाया गया था, जिन्हें अगले महीने अप्रैल में एम्स ने छुट्टी दे दी थी। अब एक बार फिर वो एम्स में भर्ती हुए हैं। तो चलिए इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए संवाददाता आशुतोष हमारे साथ यहाँ पर जुड़ रहे हैं। आशुतोष, लालू यादव की स्थिति काफी गंभीर फिलहाल बताई जा रही है, क्या कुछ जानकारी उनके स्वास्थ्य को लेकर मिल रही है?
जी, आपको बता दें, लालू यादव का तबीयत ठीक नहीं था तो उनको जो रांची रिम्स है वहां से डॉक्टरों की टीम ने उनको यहाँ रेफर किया। शनिवार रात शाम उनको देर शाम उनको लाया गया और एम्स में भर्ती कराया गया, जहां उनका इलाज डॉक्टरों की टीम कर रही है। उनका तबीयत स्वास्थ्य ठीक नहीं है, उनको बेहतर इलाज की जरूरत थी, इसीलिए देश के सबसे बड़े अस्पताल एम्स में उनको भर्ती कराया गया है। उनका पूरा परिवार यहाँ पर आया हुआ है, वो डॉक्टरों की निगरानी में है, लगातार उनका इलाज चल रहा है और उनका यहाँ पर इलाज किया जा रहा है। जी
जी आशुतोष, जिस तरीके से आप पहले जब रांची में वो थे उस वक्त उनकी कोरोना जांच भी करवाई गई थी जो कि नेगेटिव आई थी। अब फिलहाल क्या कुछ स्थिति उनकी बताई जा रही है, क्योंकि कल जिस प्रकार से तेजस्वी यादव ने बताया कि फेफड़ों में उनके पानी भर गया है और साथ ही साथ उनके चेहरे पर भी काफी स्वेलिंग है, तो स्थिति उनकी फिलहाल क्या कुछ बताई जा रही है?
नहीं, अभी स्थिति ठीक है और जो उनको कई प्रकार की जो है बीमारियां हैं और वो तभी उनको उनकी स्थिति ठीक नहीं थी तभी उनको यहाँ पर रेफर किया गया ताकि उनका इलाज बेहतर हो सके। और अभी उनका जो है यहाँ पर डॉक्टरों की टीम जो है वो उनका इलाज कर रही है। अभी उनको यहाँ पर भर्ती हुए अभी कुछ ही घंटे हुए हैं, शाम को ही भर्ती हुए हैं, तो अभी बारह घंटे के करीब हुए हैं उनको अभी एम्स में भर्ती हुए।
हम्म जी।
तो एम्स उनका मेडिकल बुलेटिन जारी करेगा तो उनके स्वास्थ्य के बारे में और बेहतर पता चलेगा। लेकिन फिलहाल स्थिति यही कि उनकी जो तबीयत खराब थी उसके बाद इनको यहाँ पे लाया गया है और यहाँ पर उनका इलाज डॉक्टरों की टीम कर रही है।
हम्म
जी
कब तक ये जानकारी मिल पाएगी, कब तक जो एम्स की टीम है उनकी तरफ से मेडिकल बुलेटिन लालू प्रसाद यादव का जारी करा करा जाएगा?
जी, कोई भी जब वी वी I P लोग होते हैं तो उनके संदर्भ में कोई भी अस्पताल मेडिकल बुलेटिन जारी करता है तो संभावना लगाया जा सकता है कि आज दिन में जब कुछ घंटे बीतेंगे, जैसे कि कुछ कि कहीं भी कोई जाए इलाज के लिए तो कुछ घंटे बीतने के बाद उनका दिया जाता है, तो अभी इनका कल शाम के हिसाब से लीजिए तो अभी बारह घंटे होने वाले हैं, तो उसके बाद डॉक्टर जब देखेंगे पूरी है तो उनके जारी करेंगे।
हम्म जी जी
हालांकि जो जानकारी है उसके अनुसार ये है कि इनके ठीक है, जिस स्थिति में आए थे स्थिर है और उनका इलाज डॉक्टरों की टीम कर रही है, ये जानकारी है।
जी चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आशुतोष तमाम जानकारी देने के लिए।